डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा सभी पर सदैव बन रहे। ये वीडियो है मिथुन यानी कि GEMINI के लिए अप्रैल में होने वाले एक बहुत ही महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन के बारे में, जो कि शायद इस साल का सबसे महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन है, और वह राशि परिवर्तन है देवगुरु बृहस्पति का। देवगुरु बृहस्पति साल में एक बार राशि परिवर्तन करते हैं और इस साल वो 22 अप्रैल को मेष में प्रवेश कर जाएंगे, जो कि आपके प्रथम स्थान से लाभ स्थान होगा, यानी कि 11वां स्थान। बृहस्पति को जीव कहा जाता है, बृहस्पति को जीव कारक कहा जाता है। बहुत हद तक आपका जीवन उसी भाव से चलना शुरू हो जाता है जहां पर बृहस्पति का उस साल में गोचर होता है। जैसे कि जब 10वें घर में जाते हैं तो करियर से संबंधित बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अच्छी और बुरी दोनों। वैसे ही जब आप लाभ स्थान में जाएंगे तो लाभ स्थान से संबंधित आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों पे चर्चा करेंगे कि बृहस्पति महाराज का ये राशि परिवर्तन आपके लिए क्या-क्या बदलाव लेकर आ सकता है। आपकी सुविधा के लिए मैंने वीडियो को कुछ पार्ट्स में बांट दिया है। सबसे पहले सामान्य विश्लेषण रहेगा, उसके बाद करियर, बिजनेस, फाइनेंसेस, फिर love life, relationship, married life, students और अंत में नेगेटिव पॉइंट्स और सेहत की बात करूंगा। इसके साथ ही कुछ उपाय भी अवश्य बताऊंगा मैं वीडियो के अंत में। कहाँ से देखें राशिफल, जैसा मैं हर बार कहता हूं कि टेक्निकली लग्न राशि से और चंद्र राशि से अलग-अलग राशिफल नहीं बन सकते। मेरे हिसाब से अगर आप अपने लग्न से देखेंगे बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर आप अपनी राशि से भी देखना चाहते हैं, यानी कि अगर आपकी राशि मिथुन है तब भी आप देख सकते हैं। लग्न आपका भौतिक जीवन होता है, चंद्र राशि आपका मन होता है। तो इन शॉर्ट अगर आपका लग्न मिथुन है, आपकी राशि मिथुन है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं बृहस्पति महाराज के इस प्रमुख राशि परिवर्तन की वीडियो का जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। शुरुआत जनरल प्रेडिक्शन से करेंगे। देखिए बृहस्पति कहाँ पे आ रहे हैं आपके लिए, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है। मैं बता चुका हूँ पहले भी कई बार कि बृहस्पति जीव कारक हैं। कहीं ना कहीं आपका जीवन बृहस्पति के इर्द गिर्द ही घूमता है, फिर बाकी जो बड़े ग्रह हो जाते हैं राहु, केतु, शनि, उनका इन्वॉल्वमेंट होता है, लेकिन मेनली कहीं ना कहीं बृहस्पति ही आपके जीवन की जो एक डायरेक्शन है उसको सेट करते हैं। इसलिए बृहस्पति किस भाव में गोचर कर रहे हैं आपके लिए, वहीं से संबंधित आपका पूरा जीवन उस साल से अप्रोक्सीमेटली चलता है। तो आपके लिए लाभ स्थान में गोचर करेंगे, ये अपने आप में ही बहुत अच्छी चीज़ है। लाभ स्थान में आ रहे हैं, मित्र राशि में आ रहे हैं, यानी कि मंगल की राशि में, और अपना पूरा काल चक्र खत्म करके आ रहे हैं। यानी कि बृहस्पति के अंदर एक ऊर्जा है, एक सकारात्मक ऊर्जा है, ऊर्जा का भंडार है। तो जब लाभ स्थान में बृहस्पति इस नई ऊर्जा के साथ आएंगे तो आपको कई तरह के लाभ अवश्य देने वाले हैं।
ये काम त्रिकोण का स्थान है, यानी कि इच्छाएं बहुत पूरी होंगी, नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है, संबंध सुधरेंगे लोगों से, मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही थी वो सॉल्व होंगी। तो इन सब चीज़ों के लिए बहुत अच्छा है। और नाम से ही स्पष्ट है लाभ स्थान, तो धन का लाभ होगा, कई तरह के लाभ होंगे, रुकावटें दूर होंगी और कई तरह की इच्छाएं आपकी पूरी होने वाली हैं। तो बृहस्पति ओवरऑल आपको बहुत अच्छे, बहुत शुभ रिजल्ट देकर जाने वाले हैं। बृहस्पति आपके लिए सप्तम भाव के स्वामी हैं और बृहस्पति आपके लिए दसवें घर के स्वामी हैं, तो दोनों ही केंद्र स्थान उनके अंडर आते हैं। और जब केंद्र स्थान के स्वामी लाभ स्थान में आते हैं, यानी कि जीवन में स्थिरता आती है, स्टेबिलिटी आती है और ग्रोथ आती है। तो क्योंकि केंद्र जो भाव होते हैं ना, वो उनको विष्णु स्थान इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो जीवन की जो एक गति होती है उसमें स्टेबिलिटी देते हैं। अगर केंद्र भाव अच्छे तरह से प्लेस्ड हैं, केंद्र भाव के स्वामी अच्छी तरह से प्लेस्ड हैं, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं एक स्टेबल जीवन जीता है। और इसका उल्टा भी होता है, अगर केंद्र भाव केंद्र भाव के स्वामी अच्छी तरह से प्लेस नहीं है तो व्यक्ति के जीवन में बहुत अनस्टेबिलिटी आती है। लेकिन अभी क्योंकि आपके दो केंद्रों के स्वामी यानी कि बृहस्पति महाराज एक साल के लिए बहुत ही अच्छी पोजीशन में रहेंगे, यानी कि आपका जीवन तेज गति से आगे बढ़ने वाला है। ये उपचय स्थान भी है, तीन छः दस ग्यारह, ये वो भाव होते हैं जब व्यक्ति आगे बढ़, जिनके कारण व्यक्ति आगे बढ़ता है। खैर तीन छः दस ग्यारह में अगर कोई पाप ग्रह होता है तो वो ज़्यादा अच्छा प्रभाव देता है, लेकिन बृहस्पति का भी आना क्योंकि अपने आप में वो धन के कारक है, भाग्य के कारक है, यानी कि जीवन आपका बहुत तेज गति से आगे बढ़ने वाला है। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि ये वो साल है जब आपकी जीवन की बाधाएं दूर होंगी, आपके जीवन के ऑब्स्टेकल्स दूर होंगे। और जब व्यक्ति के ऑब्स्टेकल्स दूर होना शुरू हो जाते हैं, जीवन में एक रिदम आना शुरू हो जाती है, तो व्यक्ति बहुत तेज गति से प्रोग्रेस करता है और ये साल आपका प्रोग्रेस वाला ही है। ये जो लाभ स्थान है, ग्यारहवां स्थान है, ये दसवें से दूसरा स्थान है, यानी कि किसी भी स्थान से जो दूसरा स्थान होता है उसकी वृद्धि का स्थान होता है। तो दसवां स्थान कर्म स्थान यानी कि कार्य क्षेत्र का स्थान, करियर का स्थान, वहां से दूसरा स्थान उसकी वृद्धि का स्थान। करियर में आपको प्रमोशन चाहिए था, जॉब चेंज करनी थी, सैलरी बढ़ानी थी, रोल चेंज करवाने थे, हर चीज़ के लिए बहुत अच्छा साल है। और खुद क्योंकि दसवें घर के स्वामी हैं और दसवें घर के स्वामी लाभ स्थान में जा रहे हैं, यानी कि करियर में तो बहुत तेज़ गति से आपको ग्रोथ मिलने वाली है। जो भी प्रॉब्लम्स आपने पिछले कुछ टाइम में झेली होंगी, कारण क्या है कि आपके बाधक भी हैं बृहस्पति, तो हो सकता है पिछला साल जो मिथुन के लिए गया हो, करियर में अच्छा भी कुछ गया हो, लेकिन अचानक से कुछ रुकावटें भी आई होंगी। लेकिन ये वो साल है अप्रैल 22 अप्रैल के बाद से जब करियर में बहुत सारी बाधाएं आपकी दूर होंगी। तो कार्य क्षेत्र के लिए, करियर के लिए तो बहुत अच्छा है, स्पेशली जो consultation, finance, communication, IT, software, इंश्योरेंस, इन सब से जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं, ये साल बहुत अच्छा उनके लिए रहेगा। इसके साथ ही बृहस्पति सप्तम के भी स्वामी हैं और सप्तम पर उनकी दृष्टि भी रहेगी, यानी कि पॉपुलैरिटी प्राप्त करने के लिए, रिकग्निशन प्राप्त करने के लिए बहुत अच्छा ये समय रहेगा। वैसे बृहस्पति की तीन दृष्टियां होती है, तो बृहस्पति की जो पंचम दृष्टि है वो रहेगी तीसरे स्थान पे। तो ये साफ बता रहा है कि आपके अंदर साहस भी रहेगा, पराक्रम भी रहेगा और कुछ नया सीखने का जज्बा भी रहेगा। जब यहाँ पे पाप ग्रह रहता है तो तब भी साहस आता है, लेकिन वो साहस दुस्साहस में बदल जाता है। लेकिन बृहस्पति क्योंकि ज्ञान के कारक हैं, तो जो भी साहस और पराक्रम आपका इस साल रहेगा वो ओवर the edge नहीं जाएगा और वो साहस के कारण आप जीवन में आगे बढ़ पाएंगे। कुछ नया स्किल सीखने के लिए बहुत अच्छा समय है। ये तीसरा भाव यात्रा का भी है, इसको लिटरल सेंस में भी ले सकते हैं कि आपको यात्राएं करनी पड़ेंगी, और इसका एक और सेंस ये है कि आपकी जीवन की यात्रा भी आगे बढ़ेगी। भाई बहनों के साथ संबंध सुधरेंगे, भाई बहनों के साथ मिलकर कुछ काम करना चाहते थे, बहुत अच्छा समय है। बृहस्पति की जो सातवीं दृष्टि है वो पंचम स्थान पर रहेगी। पंचम स्थान लक्ष्मी स्थान होता है, बहुत महत्वपूर्ण चीज है ये। जो व्यक्ति बहुत पैसा कमाता है, जो व्यक्ति बहुत बड़ा बन जाता है, कहीं ना कहीं वो आइडियाज़ के थ्रू बनता है। आप जितने भी लोगों को देखें जो आज बहुत सक्सेसफुल हैं, बिजनेस टाइकून्स हैं, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज, बड़े बड़े बिजनेस, बड़े बड़े स्टार्टअप्स चला रहे हैं, उसका जो ओरिजिनेशन होता है वो किसी ना किसी आइडिया से होता है। आइडियाज़ ही व्यक्ति को सफल बनाता है। जिसके पास आइडियाज़ नहीं है, बहुत ही रेयरली कोई होता है कि जिसकी किस्मत बहुत अच्छी है वो आगे निकल जाता है, लेकिन आइडियाज़ के दम पर व्यक्ति आगे निकलता है। और पंचम स्थान में कई बार बता चुका हूँ, ये लक्ष्मी स्थान है, ये इनडायरेक्टली पैसा कमाता है। इनडायरेक्टली कैसे आपको आइडियाज़ आएंगे जिनको यदि आपने इंप्लीमेंट कर दिया तो आप बहुत पैसा कमा पाएंगे, जीवन में सक्सेसफुल हो जाएंगे। कुछ क्रिएटिव कार्य करते हैं तो ये समय है जब आप बहुत तेज़ गति से आगे बढ़ सकते हैं। पंचम भाव क्योंकि प्रारब्ध स्थान भी है, अगर आपने कुछ अच्छे कर्म करके रखे थे उसका भी आपको लाभ मिल सकता है, संतान के योग बनेंगे और नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए भी इस समय बहुत अच्छा रहेगा। इसके साथ ही स्पेकुलेटिव मार्केट से लाभ कमाने के लिए और स्पेकुलेटिव मार्केट्स को सीखने के लिए ये बहुत अच्छा समय है। बृहस्पति की नवम दृष्टि सप्तम स्थान पर रहेगी, जो उनका अपना स्थान है। शादी नहीं हो रही थी आपकी, शादी में प्रॉब्लम्स आ रही थी, आ, साथ ही में वह लोग जो शादी का अंत भी करना चाहते थे, यानी कि डाइवोर्स उनका चल रहा था और ख़त्म नहीं हो रहा था, कुछ ना कुछ अड़चने आ रही थी, उस चीज़ के लिए भी ये जो समय है बहुत अच्छा है। और जैसा मैं कह चुका हूँ, रिकग्निशन, अपना नाम बनाने के लिए, पॉलिटिक्स में एंटर करने के लिए, सोशली एक फिगर बनने के लिए बहुत अच्छा ये साल है। इस साल का लाभ आपको उठाना ही पड़ेगा। जितना आप इस साल में एक्टिव रहेंगे, जितना आप अपने आप को इन्वॉल्व चीज़ों में रखेंगे, उतना ही आपको इस साल में लाभ होने वाला है।
कि जो लाभ स्थान है ये सप्तम से, क्योंकि पंचम है, जो लोग बिजनेस करते हैं बहुत अच्छा उनका बिजनेस बढ़ेगा और आपके लाइफ पार्टनर का भी भाग्य साथ देगा। इसके साथ ही ये जो स्थान है ये नवम से तीसरा है, यानी कि आपके पिताजी के भी कुछ रुके हुए कार्य इस समय पूरे हो सकते हैं, साल में पूरे हो सकते हैं। और क्योंकि ये स्थान चौथे से अष्टम है, यानी कि आपकी कोई प्रॉपर्टी आप बेचना चाहते थे या कोई एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी आप बेचना चाहते थे, उन सारी चीज़ों के लिए जो एक साल का समय रहेगा बहुत शुभ रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। तो ओवरऑल देखा जाए बृहस्पति महाराज आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देकर जाने वाले हैं। इस साल में कई आपके कार्य बनेंगे, कई जगह से आपको लाभ प्राप्त होगा। इस साल का लाभ कितना उठाना है वो आपके हाथों में है। थोड़ी सी भी अंतर्दशा दशा आपकी फेवरेबल हो, ये साल आपके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। चलते हैं करियर, बिजनेस, फाइनेंस की तरफ। सबसे पहले फाइनेंस की ही बात करेंगे। पैसे के लिए, फाइनेंसेस के लिए बहुत अच्छा साल है। मैं बता ही चुका हूँ, स्पष्ट कर चुका हूँ कि लाभ स्थान में आ रहे हैं, बृहस्पति लाभ स्थान में आ रहे हैं। आपको और क्या चाहिए? कई तरह के लाभ आप कमा पाएंगे। और क्योंकि लाभ स्थान में बैठा एक ग्रह जो शुभ ग्रह है वो पंचम को देख रहा है, आपकी इनकम की जो इनकम अर्न करने की जो कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, दोनों ही बढ़ने वाली है। इस साल जितना आप मेहनत करेंगे उसका कई गुना आप लाभ कमा सकते हैं, धन कमा सकते हैं। फाइनेंसेस के हिसाब से ये साल आपके लिए बहुत अच्छा है। जब लाभ स्थान एक्टिवेट होता है एक शुभ ग्रह द्वारा तो अच्छे तरीके से पैसा कमाया जाता है। एक एक लय रहती है अर्निंग में और पैसा रुकता नहीं है अधिकतम केसेस में। थोड़ी सी प्रॉब्लम ये है कि आपके लिए जो बृहस्पति है वो बाधक भी हैं। जितने भी द्विस्वभाव लग्न होते हैं उनका जो सप्तम भाव का स्वामी होता है वो उनका बाधक भी होता है। तो ये हो सकता है कि कहीं ना कहीं इस साल में एक दो पेमेंट्स आपकी रुक जाए या अटक जाए या उसमें कुछ विघ्न आ जाए। अदरवाइज इनकम अर्न करने के लिए पूरा साल बहुत अच्छा है, बहुत शुभ है। करियर, करियर के लिए भी बहुत अच्छा है, मैं बता चुका हूँ वैसे ही सामान्य विश्लेषण में। अब देखना यह है कि दसवें स्थान के स्वामी लाभ स्थान में है, आपको प्रमोशन तो मिलेगा ही, आपको कुछ ऐसा कार्य भी मिल सकता है कि जिससे आपका अपने कार्यक्षेत्र में नाम बन जाए। उसका कारण क्या है कि बृहस्पति लाभ स्थान में बैठकर सप्तम को भी देखेंगे जो रिकॉग्निशन का स्थान है। अगर आप बहुत लंबे समय से ये चाहते थे कि आपको पता है कि आपके अंदर स्किल्स हैं, आपको पता है कि आपको अगर कोई अच्छी रिस्पॉन्सिबिलिटी, कोई अच्छा रोल दिया जाए तो आप बहुत अच्छा करेंगे, लेकिन वो मौका आपको नहीं मिल रहा था, अपने आप को प्रूव करने का मौका नहीं मिल रहा था। तो ये वो साल है जब आपको अपने आप को प्रूव करने का मौका भी मिलेगा, आपको आगे बढ़ने का मौका भी मिलेगा। पैसा तो बढ़ेगा ही, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन अपने करियर के लिए कुछ सस्टेनेबल और लॉन्ग टर्म अच्छा करने का आपको इस साल मौका मिल सकता है। तो करियर के लिए भी इस जो साल है बहुत अच्छा है, इस साल का लाभ उठाइएगा, बिल्कुल भी लेड बैक नहीं रहना। हर अपॉर्चुनिटी को आपको ग्रैब करना है और कहीं पे भी आपको चूक नहीं करनी। इस साल जितना आप एफर्ट करेंगे और आपने कुछ अच्छी तरह से यहाँ पे प्रयास किए तो आप समझ लीजिए कि आने वाले कई साल आपके कार्य क्षेत्र में एक बहुत अच्छा पीरियड जाने वाला है। तो ये साल कार्य क्षेत्र के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। बिजनेस, सप्तम भाव के स्वामी हैं, सप्तम भाव को देखेंगे और सप्तम भाव के स्वामी अपने से पंचम में और लाभ स्थान में है। सारी चीज़ें स्पष्ट हो रही हैं कि आप अगर बिजनेस करना चाहते हैं, बिजनेस करते हैं, बिजनेस में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, हर चीज़ को सॉल्व करने के लिए साल सबसे अच्छा है। जो लोग बिजनेस माइंडेड हैं, जिनका बुध अच्छा है, बृहस्पति उनकी कुंडली में अच्छा है, ये साल बहुत सारा आप पैसा कमा सकते हैं। अगर आप एजुकेशन संबंधित कुछ बिजनेस करते हैं, कंसल्टेशन बेस्ड, पूजा पाठ से जुड़ा कुछ आपका प्रोडक्ट्स होते हैं, और फॉरेन ट्रेड से जुड़ा कुछ काम होता है आपका, टेक्नोलॉजी से जुड़ा कुछ बिजनेस होता है और बच्चों से संबंधित कुछ बिजनेस है आपका, ये साल आप बहुत लाभ कमाएंगे। तो बृहस्पति वैसे ही स्पष्ट रूप से लाभ स्थान में आ रहे हैं, तो करियर हो, बिजनेस हो, फाइनेंसेस हो, हर चीज़ में आपको कई तरह के लाभ देकर जाएंगे। चलते हैं love life, married life, relationship की तरफ। आ, सबसे पहले नए रिलेशनशिप की बात कर लेते हैं। पंचम भाव पूरे साल दृष्ट रहेगा बृहस्पति से, तो नया रिलेशनशिप बनने की संभावना तो इस पूरे साल बहुत अच्छी रहेगी। प्रॉब्लम यह है कि केतु साथ में बैठे हुए हैं पंचम में, तो मे भी चीज़ें बहुत तेज़ गति से आगे ना बढ़ पाए, थोड़ा डिले होगा। अगर प्रॉब्लम्स आती भी हैं तो अक्टूबर नवंबर के बाद सॉल्व हो जाएंगी, तो नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है। जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए बहुत अच्छा साल है। कारण क्या है, पंचम को देखेंगे बृहस्पति और पंचम के साथ सप्तम को भी देखेंगे, यानी कि अगर आप अपने शाद अपने रिलेशनशिप को शादीशुदा जीवन की तरफ बढ़ाना चाहते थे, उसके लिए भी ये साल बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ पे भी वही कहूँगा कि पंचम में केतु विराजमान है, तो थोड़ी सी अड़चनें तो आ रही होंगी, ऑलरेडी आ रही होंगी, लेकिन अब बृहस्पति की दृष्टि चीज़ों को ठीक कर देगा। फिर भी थोड़ा धैर्य बना के रखिएगा, जल्दबाजी नहीं करनी अक्टूबर नवंबर से पहले। अब बात करते हैं मैरिड लोगों की। विवाह के योग तो बन ही रहे हैं, जो मैंने शुरू में बता दिया था। अगर आप मैरिड हैं तो आपके लिए साल अच्छा है दो तरह से। एक तो संतान योग बन रहा है जो बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि पंचम पे दृष्टि है। दूसरा, अगर आपकी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही थी तो उसको सॉल्व करने के लिए बहुत अच्छा समय है, चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं। दूसरा, वह लोग जो सोच ही चुके थे कि भैया अब कुछ नहीं होने वाला, अब डाइवोर्स ही लेना है, लेकिन जो प्रोसीडिंग्स है वो खींची चली जा रही थी, तो जो डाइवोर्स होता है, वो जो प्रक्रिया होता है, उसका अंत भी हो सकता है। क्योंकि कारण क्या है, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जो बृहस्पति हैं उन पर शनि की दृष्टि भी है और शनि लॉ, कानून के कारक है। तो बहुत ज़्यादा संभावना है कि अगर आप सब कुछ ट्राई कर चुके हैं और दोनों ने ही मन, स्पेशली मैं उनके लिए कह रहा हूँ जो म्यूचुअली डाइवोर्स करना चाह रहे हैं, जो केस लड़ना चाह रहे हैं और बाकी प्रोसीडिंग्स करना चाह रहे हैं, उनके लिए फिर अलग चीज़ बन जाती है। लेकिन जो म्यूचुअली अपना डाइवोर्स करना चाह रहे हैं और इनको पता है कि अब आगे कोई फ्यूचर नहीं रह गया एक साथ, तो वो डाइवोर्स के लिए या फिर इन सब चीज़ों के लिए अप्लाई कर सकते हैं और ये जो जो भी आपका काम अटक रहे हैं वो इस साल पूर्ण हो सकते हैं।
तो ओवरऑल देखा जाए love life, married life, relationship बहुत अच्छा है। जो लोग शादीशुदा हैं, संतान प्राप्ति के लिए भी ये साल बहुत अच्छा है, क्योंकि बृहस्पति ना केवल संतान के कारक भी हैं और वो पंचम को देख भी रहे हैं, तो संतान के बहुत अच्छे योग आपके लिए बन रहे हैं। स्टूडेंट्स की तरफ चलते हैं। देखिए, पंचम भाव सबसे पहले स्टूडेंट्स का होता है, तो पूरे साल स्टूडेंट्स के भाव पर बृहस्पति की दृष्टि है। और बृहस्पति कहाँ से बैठकर देखेंगे? बृहस्पति लाभ स्थान से बैठकर देखेंगे। बृहस्पति कहाँ के स्वामी है? सप्तम के स्वामी है, जो फॉरेन ट्रैवल भी दिखाता है। अगर आप अपने स्टडीज़ के लिए लॉन्ग टर्म नहीं कह रहा, उसके भी योग बन बन ही रहे होंगे अगर आपकी कुंडली में वो दशांतर दशा आ रही है, लेकिन आप एक शॉर्ट टर्म कोर्स करना चाहते थे कि छः महीने का, आठ महीने का, एक साल का, वो कोर्स अगर आप कोई शॉर्ट टर्म करना चाह रहे थे तो उसके लिए बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। इसके साथ ही जो रिसर्च बेस्ड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी ये साल बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि केतु रिसर्च के कारक है, पंचम में बैठे हैं, बृहस्पति देखते रहेंगे उनको अक्टूबर नवंबर तक। तो अगर आप रिसर्च बेस्ड कुछ करना चाहते थे, उन चीज़ों में आगे बढ़ना चाहते थे, तो उसके लिए बहुत अच्छा साल है। दूसरा, बृहस्पति दसवें घर के भी स्वामी हैं और लाभ स्थान में बैठकर देखेंगे। वह स्टूडेंट जो इस साल पास आउट होंगे अभी सेशन जो एकेडमिक है उसके बाद, और उनको एक जॉब चाहिए थी, ऑब्वियसली जो स्टूडेंट्स होते हैं उन अधिकतम लोगों को जॉब चाहिए होती है, तो जॉब प्राप्ति के लिए भी बहुत अच्छे आपके लिए योग बन रहे हैं। और क्योंकि बृहस्पति अपने आप में भाग्य के कारक है और पंचम को देखेंगे, यानी कि स्टूडेंट्स का भाग्य इस साल बहुत साथ देने वाला है, तो स्टूडेंट्स के लिए भी अधिकतम ये जो साल है अच्छा ही रहने वाला है। बस ध्यान ये दीजिएगा क्योंकि केतु पंचम में बने रहेंगे, कभी-कभी बहुत लो फील किया करेंगे और बृहस्पति की दृष्टि ओवर थिंकिंग करा देगी, तो इन दोनों चीज़ों से आपको बच के रहना है। अब बात करते हैं नेगेटिव पॉइंट्स की। देखिए, अधिकतम चीज़ें आपके लिए अच्छी हैं, नेगेटिव कुछ चीज़ें हैं जिनका बहुत ध्यान रखना है। देखिए, बृहस्पति एक्सपेंशन के कारक है और लाभ स्थान में आ रहे हैं तो लाभ बहुत दिलाएंगे आपको। प्रॉब्लम क्या है कि गुरु चांडाल योग भी बनेगा, उसमें मैं कोशिश करूंगा कि एक और वीडियो बना सकूं अगर समय मिला तो। लेकिन बृहस्पति एक्सपेंशन के कारक है, राहु एक्सपेंशन के कारक है, दोनों एक तरह से चीज़ों को बहुत जल्दी बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर जब दोनों का मिलन होगा तो आपकी इच्छाएं बहुत तेज़ गति से बढ़ेंगी, और वह व्यक्ति जिसकी इच्छाएं बहुत तेज़ गति से बढ़ती हैं और समय भी अच्छा चलता है, वो कुछ ऐसा ब्लंडर कभी-कभी करता है जो फिर बाद में वो व्यक्ति पछताता है कि मैंने इतने अच्छे समय का कोई फ़ायदा नहीं उठाया क्योंकि अपने हाथों से नुकसान कर दिया। तो अपनी इच्छाओं पर हमेशा कंट्रोल करके रखिएगा। द्विस्वभाव है आपका लग्न, तो कभी-कभी समझ नहीं आता कि क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे, डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी बहुत गड़बड़ हो जाती है, इसलिए अपनी इच्छाओं पर हमेशा कंट्रोल करके रखिएगा। इसके साथ ही सेहत पर भी आपको थोड़ा कंट्रोल करना है, थोड़ा ध्यान देना है। इस साल सेहत पर आपके बहुत खर्चा होगा और ईगो थोड़ा सा आपका बढ़ जाएगा। इन सब चीज़ों के, इन नेगेटिव पॉइंट्स का आपने बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। मैं पहले बता चुका हूँ वैसे कि बृहस्पति आपके बाधक हैं, तो हो सकता है आपका, आपके बहुत सारे कार्य इस साल बनेंगे, लेकिन कोई बहुत महत्वपूर्ण कार्य भी आपका अटक सकता है। एक या दो महत्वपूर्ण कार्य आपके अटकेंगे भी, वो इसलिए क्योंकि बृहस्पति आपके बाधक भी हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको यदि किडनी की प्रॉब्लम है कोई, आपको थायराइड की प्रॉब्लम है, आपको चेस्ट संबंधित प्रॉब्लम है, बॉडी में वाटर रिटेंशन बहुत होता है, लिवर की प्रॉब्लम है, ये सारी दिक्कतें आपको बहुत तंग करने वाली हैं। एक चीज़ बताऊंगा, बहुत ध्यान से आपको सुनना है कि जिनको हृदय संबंधित प्रॉब्लम है, हार्ट डिसऑर्डर्स, कोई भी कुछ भी हार्ट से संबंधित प्रॉब्लम है, बहुत ध्यान दीजिएगा इस साल, क्योंकि थोड़ा क्रिटिकल साल ये हो सकता है। उपाय की बात करते हैं, कुछ सरल उपाय आपको करने हैं। कब करने हैं? अप्रैल 22 अप्रैल 23 अप्रैल के आसपास कर लीजिएगा, या जब भी वीडियो आपके सामने आती है तब उसके बाद ये कर सकते हैं। अ, दिन अगर चुनना है तो अगर आपको बृहस्पतिवार के दिन समय मिलता है तो उस दिन कर लीजिएगा, नहीं मिलता तो कभी भी जब भी आपको अ, समय मिलता है, जब आप कंफर्टेबल हैं तो कर सकते हैं। आपको शिव मंदिर जाना है। सबसे पहले पूरे शिव परिवार का आपने जल अभिषेक करना है, जल से अभिषेक करना है। आपको गणेश जी की मूर्ति पर थोड़ा सा चंदन का तेल अर्पण करना है और उसके बाद उनको मोदक का भोग लगाना है। फिर वहां बैठकर आपको ओम एक दंताय नमः मंत्र का 108 बार जप करना है। उसके बाद आपको शिवलिंग का चंदन से विलेपन करना है और शिवलिंग पर भी चंदन के तेल का तेल की कुछ बूंदें डालनी है और फिर आपको शिवलिंग के सामने बैठकर ओम नीलकंठाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। ये करने के बाद किसी भी गौशाला में कुछ दान दे के आइएगा और हाँ, जिस मंदिर में आप ये उपाय कर रहे हैं वहाँ पर भी कुछ आप दान दक्षिणा दे के आइएगा। मंदिर नहीं जा सकते तो जितना संभव है अपने घर में वो कीजिएगा। मंदिर की ऊर्जा थोड़ी अलग होती है जहाँ पे अनुष्ठान आदि होते हैं, तो वहाँ पे करेंगे तो थोड़ा अच्छा प्रभाव रहेगा। जो विदेश में है जितना भी चीज़ें आप कर सकते हैं अपने हिसाब से वो कीजिएगा। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके काम आएगी, आपको पसंद आएगी। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए।